हेलो दोस्तों, welcome to my otp channel. Online tech platform में आप सभी का स्वागत है। आज एक बिग न्यूज़ अपडेट के साथ आपके सामने आया हूँ, जो कि IGNOU से रिलेटेड है। IGNOU क्या करता है, हर साल एग्ज़ाम फॉर्म की तरह अपना एक TENTATIVE DATESHEET भी जारी करता है, जिसमें ये बताता है कि कौन से एग्ज़ाम कौन से डेट को होंगे, कौन से शिफ्ट में होंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं। और जो उन बच्चों ने अभी तक एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरे हैं वो पहले ही अपना डेट देख के उस हिसाब से एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल के पेज पर जाना है। गूगल पेज पर जाने के बाद IGNOU टाइप करना है। जैसे ही आप IGNOU ओपन करेंगे, सबसे पहला जो लिंक है उसी को IGNOU द पीपल यूनिवर्सिटी को ओपन करना है आप सभी को। और इसके अंदर सबसे पहले आपको कहाँ जाना है, सबसे पहले आपको जाना है इसमें ये डाउनलोड में। डाउनलोड में जैसे ही जाएंगे तो एक ऑप्शन आएगा डेट शीट का। डेट शीट पर आपको क्लिक करना है और डेट शीट पर क्लिक करते ही यहाँ पर डेट शीट से रिलेटेड जो भी अपडेट हैं वो सारे दे दिए गए हैं। तो यहाँ पर सबसे ऊपर टॉप पे ही लिखा है tentative date sheet for June 2024 term and examination OLD mode, यानी कि online distance, online distance learning mode बीस तीन दो हज़ार चौबीस का दिया गया है। यानी जो जून 2024 में एग्ज़ाम देने वाले हैं बच्चे, उनके लिए TENTATIVE DATESHEET मतलब होता है एक डेट शीट जो कि फाइनल नहीं है लेकिन दे दिया जाता है, जिसके अंदाज, जिसके बिहाफ पे आप लोग अपने एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं पहले कि हाँ मुझे इस डेट को एग्ज़ाम फॉर्म भरना है, इस डेट को नहीं भरना है, वो आप चूज़ कर सकते हैं। तो इस लिंक को ओपन करेंगे तो एक पीडीएफ फाइल ओपन होगा जिसमें लिखा है tentative date sheet for June 2024 term and examination, 20 मार्च को ये जारी किया गया है। ठीक है, तो बहुत पहले ही IGNOU जो है एग्ज़ाम फॉर्म रिलीज से पहले ये जारी कर देता है। इसमें पूरा वो मतलब कि आपको one two one two one point मतलब कि बताता है कि क्या करना है, कैसे करना है, इस तरीके से है। तो ये आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं सभी। पहला है कि ये डेट शीट फ़िलहाल संभावित है। संभावित के मतलब कि कंफर्म नहीं है कि यही होगी, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। जून 2024 सत्रांत परीक्षा हेतु परीक्षा फॉर्म online जमा करने हेतु पोर्टल निर्धारित समय 1 मार्च से खोल दिया गया है। तो this is a tentative date sheet portal for online submission of examination form for June 2024 term and examination has been open in in due courses from 1 March onward. यानी वही चीज़ कह रहा है कि 1 मार्च से जो है पोर्टल को ऑन कर दिया गया जून के फॉर्म को भरने के लिए और 20 मार्च को ये TENTATIVE DATE से रिलीज़ किया गया है। दूसरा इसका इंस्ट्रक्शन यही है जो मेन कि परीक्षा फॉर्म online भरते समय कृपया निम्नलिखित सामान्य शर्तों का ध्यान दे, ध्यान में दे या ध्यान में अवश्य रखे। इन बातों को ध्यान में आपको रखना है, जो कि रीड कर लीजिएगा धीरे धीरे स्क्रॉल करके, और वेबसाइट का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से भी आप ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है इस पॉइंट में सबसे जो मेन पॉइंट है कि यहाँ फोर निम्नलिखित कार्यक्रम और पाठ्यक्रमों के प्रश्न पत्र व वस्तुपरक किस्म के प्रश्न पत्र यानी कि एमसीक्यू टाइप के पेपर होंगे। जिन बच्चों का जो है प्रोग्राम ये वाला है B D P, B T S, B C A, B C A, B S W या सी एल आई एस या C B S, D B A, P F B, D D T, D M T, D W M, C B C S, base, bachelor and honour degree programme. तो इस प्रोग्राम इस प्रोग्राम के अंदर ये वाले जो course दिए गए हैं, इस वाले में ये course जैसे कि B S H F one zero one और F S T zero one, जैसे सी एल आई एस में ये B L one G B L I zero one one, B L I double I zero twelve, B L double I zero thirteen, B L double I zero fourteen. इसी तरह से ये इस वाले course में ये, तो इन कोर्सों का जो एग्ज़ाम होगा वो एमसीक्यू टाइप होगा। ये मेन पॉइंट है इन्होंने दिया है। साथ ही में एक नोट लिखते हैं कि पाठ्यक्रम code B N S zero four one और B N S zero four two तो वर्तनात्मक वर्तनात्मक प्रकार के पैटर्न में आयोजित किया जाएगा। यानी कि note the course code B N S zero four one and B N S zero four two will be conduct in descriptive type में पैटर्न। यानी कि ये दो course के जो पेपर होंगे वो कैसे होंगे, <clears throat> डिस्क्रिप्टिव टाइप होंगे, यानी लिखने वाले पेपर होंगे। तो इस बात को आप सभी को ध्यान रखना है और सही से एक बार नोटिफिकेशन को जारी कर लीजिए, सॉरी रीड कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने मेन मेन पॉइंट आपको बता दिया है कि किन कोर्सों में क्या होने वाला है। इसके बाद इन्होंने एक ग्रुप बनाया है, ग्रुप one two three four five six, इस तरीके से ग्रुप बनाया और उसमें एग्जाम कैटेगरी को डिफाइन कर दिया है। यानी कि इस सिक्स के सिक्स के जो छः ग्रुप हैं, तो exam of the course in a group are conduct on same date, यानी कि ये जितने एग्जाम है वो सेम डेट सेम टाइम पे कंडक्ट होंगे और कोई no request for change in date for course will be enter entertained. मतलब कि इससे कहने का मतलब ये है कि ये जो ग्रुप बनाए हैं और जो सब्जेक्ट है ये सेम course एक डेट को और एक ही टाइम पर एग्जाम लिए जाएंगे। इसी तरह ग्रुप सेवन में बनाए गए हैं, ये सारे जो course है ये course भी एक ही डेट और एक ही टाइम पर लिए जाएंगे, जिसका भी है, इनमें कोई चेंजिंग के रिक्वेस्ट अगर डालना चाहते हैं नहीं हो सकते। अब बचे हुए जो प्रोग्राम कोड है वो यहाँ लिखे हुए हैं, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर लिस्ट डेट शीट दी गई है। जैसे कि यहाँ पर डे डे एंड डेट लिखा है कि सात सात तारीख से शुरू हो रहा है, सात जून 2024 यानी फ्राइडे को है पहला पेपर। इन सभी कोड का है। मॉर्निंग शिफ्ट जो कि दस से एक चलता है, इवनिंग शिफ्ट दो जो कि दो से पाँच चलता है। इस तरीके से आप क्या करेंगे, इसमें अपना course कोड ढूंढेंगे और course को ढूंढ के आप एक TENTATIVE DATE SHEET पे रफली आप बना सकते हैं, लिख सकते हैं। जैसे कि सपोज कीजिए मैं कंट्रोल एफ दबाऊंगा मैं, और मेरा कोई course है, मैं मेरा course है B P S C, B P S C एक सौ तैंतीस, बी पी एस सी एक सौ तैंतीस। जैसे ही मैंने सर्च किया तो उसने हाईलाइट करके दिखा दिया यहाँ पे कि ये पेपर मेरा है ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस को है और कौन से शिफ्ट में है, मॉर्निंग शिफ्ट में दस से एक। तो एक रफ पेपर पर मैं लिख लूँगा। इसी तरह आप सभी अपने जितने course हैं उन कोर्सों को इसमें सर्च कीजिए और उसके सामने अपना डेट और टाइमिंग लिखिए, कितने मतलब कि कब वो एग्ज़ाम होने वाले हैं। उस हिसाब से आप अपना कहीं जाना चाहते हैं, छुट्टी लेना चाहते हैं तो आप एडजस्ट कर सकते हैं एग्ज़ाम को कौन सा देना है कौन सा नहीं देना है। इसी पर्पज़ से ये जो TENTATIVE DATE SHEET एक जारी की जाती है। जब फाइनल डेट शीट आती है तो इस TENTATIVE DATE SHEET से बिल्कुल सेम रहती है, हल्का फुल्का अगर चेंजिंग होता है किसी कारणवश वो चेंज किया जाता है IGNOU के द्वारा। इस तरीके से ये एग्ज़ाम जो है चलेंगे पूरे के पूरे, देख पा रहे हैं आप, ये तेरह सात यानी तेरह जुलाई तक एग्ज़ाम चलेंगे बच्चों के, अ, दो हज़ार चौबीस जो कि सैटरडे होगा उस दिन तक ये एग्ज़ाम रनिंग करेगा। और साथ ही साथ यहाँ पर group of exam are on the base of course register offer, जिस तरीके से ग्रुप ऑफ एग्ज़ाम जो ऊपर थे वो किस बेस पर होंगे, जैसे जैसे बच्चों ने course, अ, रजिस्टर किए हैं। हाँ, एक बात और याद रखना है बच्चों, आपने course हिंदी में लिया है तो आपको आंसर हिंदी में ही देना है और इंग्लिश में लिया है तो इंग्लिश में ही देना है। इन बातों का ध्यान रखिए और अपना पेपर बिल्कुल तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए और बिल्कुल अच्छी तरह पेपर दीजिए। Best of luck, thank you so much watching this channel और gaining this type of information. आपको IGNOU से रिलेटेड और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा, पूरी सहायता करूंगा। अगर असाइनमेंट से रिलेटेड हो, किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए करना है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। Thank you so much watching this video and like, subscribe and comment and share to also.